Welcome to OSR coaching classes channel. हम लोग पढ़ रहे थे क्लास ट्वेल्थ मैट्रिक्स। आज हम उसमें पढ़ेंगे INVERSE BY ELEMENTARY OPERATION। तो इस चैप्टर, इस आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे कि किसी भी मैट्रिक्स का इनवर्स कैसे निकालते हैं। मैं आपको बता दूँ, ट्वेल्थ क्लास के सिलेबस में इनवर्स निकालने के तीन टेक्निक्स हैं। याद रहे कितनी टेक्निक्स हैं? तीन। इनवर्स निकालने के तीन मेथड हैं। पहला मेथड है ELEMENTARY OPERATION। ELEMENTARY OPERATION ये जो हम पढ़ेंगे। दूसरा होता है फॉर्मूला मेथड और तीसरा होता है एनालिटिकल मेथड। तो टोटल इनवर्स निकालने के तीन मेथड्स होते हैं। ध्यान से देखिए, हम पढ़ रहे हैं ELEMENTARY OPERATION। हमारे पास एक मैट्रिक्स है three minus one minus four two, इसका हमें इनवर्स निकालना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ये three minus one minus four two, इस मैट्रिक्स का हम नाम रखेंगे लेट कैपिटल ए, ठीक। उसके बाद लिखेंगे for inverse of matrix A, for inverse of matrix A. अब मैट्रिक्स का नाम हम लोगों ने कैपिटल ए रखा और इनवर्स निकालने जा रहे हैं, तो हम लिखेंगे ए इक्वल टू ए। ये तो बिल्कुल ट्रू है क्योंकि ए बराबर ए के होता है, ए मैट्रिक्स तो बराबर होगी ए के, और इस ए को हम लिख सकते हैं ए इंटू वन। ये वाला ए हमने सेम लिखा और इस ए में अगर आप इंटू वन कर दें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ए इंटू वन ए ही होता है। उसके बाद ये वाला ए हमने सेम लिखा, ये वाला ए हमने सेम लिखा और इस वन की जगह पे हमने लिखा आई मैट्रिक्स। तो आपको बता दूं, ये जो कैपिटल आई होता है, ये जो कैपिटल आई होता है इसको बोलते हैं आइडेंटिटी मैट्रिक्स। और आइडेंटिटी मैट्रिक्स को आप वन भी लिख सकते हो और आइडेंटिटी मैट्रिक्स को आप ए इंटू ए इनवर्स भी लिख सकते हो। क्यों आइडेंटिटी मैट्रिक्स को आप ए इंटू ए इनवर्स क्यों लिख सकते हो? देखिए ये ए है, ये ए है, ये इंटू है और ये ए इनवर्स है। इनवर्स मतलब ए की पावर माइनस वन, इनवर्स मतलब ए की पावर माइनस वन। तो ए की पावर माइनस वन को अगर आप ए नीचे लिख देंगे तो ए की पावर प्लस वन हो जाएगा और ए से ए कट कर क्या बचेगा, वन। तो इसलिए आई की वैल्यू क्या होती है, वन। याद रखें आई मतलब आइडेंटिटी मैट्रिक्स, जो मैंने आपको पिछले वीडियोस में पढ़ाया हुआ था। आइडेंटिटी मैट्रिक्स वो होती है जिसके डायगोनल में वन होता है, डायगोनल में वन होता है, बाकी एलिमेंट क्या होते हैं, ज़ीरो ज़ीरो। ऐसे मैट्रिक्स को बोलते हैं आई मैट्रिक्स। याद रखना आई मैट्रिक्स का डायगोनल वन वन होता है, बाकी सब क्या होता है, ज़ीरो। लेकिन आई मैट्रिक्स की जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, वन। वन भी लिख सकते हैं और ए इंटू ए इनवर्स भी लिख सकते हैं। और ए इनवर्स का मतलब होता है one upon A, A A cut के वन ही आता है। तो आई की जगह पे आप वन या ए इंटू ए इनवर्स कैसा भी लिख सकते हैं। ध्यान दीजिए, तो हमने ए इक्वल टू ए लिखा और इस ए को हमने किससे इंटू किया, वन से, और वन की जगह पे हमने क्या लिखा, आई। अब इस ए की जगह पे लिखेंगे ए मैट्रिक्स, जो हमारे पास क्वेश्चन में था three minus one minus four two. A matrix की जगह पे ए मैट्रिक्स लिखा, इक्वल टू की जगह पे इक्वल टू लिखा, और इस ए मैट्रिक्स की जगह पे हमने वापस ए लिखा, मैट्रिक्स की वैल्यू नहीं लिखी, ए लिख दिया। और आई की जगह पे, आई की जगह पे हमने लिखा आइडेंटिटी मैट्रिक्स। आई की जगह पे हमने क्या लिखा, आइडेंटिटी मैट्रिक्स। आइडेंटिटी मैट्रिक्स जिसमें डायगोनल में वन वन होता है, बाकी सब क्या होता है, ज़ीरो होता है। अब मैं जो यहाँ से एक्सप्लेन करूँगा उसको आपको बहुत ध्यान से सुनना है। अब इन्वर्स कैसे निकलेगा सुनिएगा। इसमें क्या करना है, इस मेथड में elementary operation में क्या होता है सुनिएगा। ये जो मैट्रिक्स है ना ए वाली, इस मैट्रिक्स में इस तरीके से ऑपरेशंस लगाने हैं कि बिल्कुल इसकी तरह बन जाए। मतलब ये जो थ्री है इसमें ऐसा कुछ करें कि ऐसा वन की तरह बन जाए, इस माइनस फोर में कुछ ऐसा करें कि वो ज़ीरो बन जाए, इस टू में कुछ ऐसा करें कि वो वन बन जाए, और इस माइनस वन में कुछ ऐसा करें कि वो ज़ीरो बन जाए। कुल मिला के इस मैट्रिक्स में आपको ऑपरेशंस लगाने हैं और इस मैट्रिक्स को आपको आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनाना है, यानी कि इस तरीके का आपको मैट्रिक्स बनाना है। ये काम कैसे होगा सुनिएगा, बहुत ईजी है। सबसे पहले इस पर अटैक करते हैं। ये थ्री है, ये क्या है, थ्री है, लेकिन हम चाहते हैं कि ये थ्री ना हो, ये क्या बन जाए, वन बन जाए। तो इसको, ये थ्री है, किसी और क्वेश्चन में फाइव सिक्स भी हो सकता है, इसको आपको क्या बनाना है, वन। तो और ये जो होती है रो वन और ये होती है रो टू। और ये जो elementary operation है दो टाइप का होता है, रो वाला भी होता है, कॉलम वाला भी होता है। कुछ लोग एलिमेंट्री रो ऑपरेशन लगाते हैं और कुछ लोग एलिमेंट्री कॉलम ऑपरेशन लगाते हैं। यहाँ पर हम लोग एलिमेंट्री रो ऑपरेशन लगाएंगे। मैं आपको रो से सिखाऊंगा, आप इसको चाहें तो घर पे कॉलम से भी कर सकते हैं। सो, ये थ्री है और हम चाहते हैं कि ऐसा वन बन जाए, तो इस थ्री को क्या बनाना है, वन। तो आप क्या करें, इस पूरी रो को, इस पूरी रो को यानी रो वन को आप थ्री से डिवाइड कर दें। तो आप लिखेंगे row one approaches to row one divided by three on both sides. R one का मतलब रो वन, अप्रोचेस मतलब रो वन में हम कुछ परफॉर्म कर रहे हैं, रो वन को थ्री से डिवाइड कर रहे हैं बोथ साइड, इधर भी और इधर भी। क्यों कर रहे हैं थ्री से डिवाइड? क्योंकि यहाँ थ्री लिखा है तो आप थ्री से डिवाइड करेंगे तभी वन आएगा। अगर यहाँ फोर लिखा होगा तो फोर से डिवाइड करेंगे, फाइव लिखा होगा तो फाइव से डिवाइड करेंगे। अब रो वन को <clears throat> यहाँ पर और यहाँ पर दोनों जगह किससे डिवाइड करना है, थ्री से। तो हम डिवाइड कर रहे हैं थ्री डिवाइडेड बाई थ्री। अगर हम थ्री को थ्री से डिवाइड करें तो कितना आएगा, वन। अगर हम माइनस वन को थ्री से डिवाइड करें तो कितना आएगा, माइनस वन बाई थ्री।
यहाँ पर भी करना है। अगर इस वन को थ्री से डिवाइड करें तो कितना आएगा, वन बाई थ्री, और अगर ज़ीरो को आप थ्री से डिवाइड करेंगे तो zero by three is zero. और ये रो टू है, इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये एज इट इज़ चलता रहेगा। अंडरस्टूड? तो ये चीज़ हमारा वन बन गया, ये हमारा पहला ऑपरेशन था। अब <clears throat> इस जगह पे, इस जगह पे आपको ज़ीरो बनाना है, क्योंकि आई मैट्रिक्स में यहाँ पे क्या होता है, ज़ीरो होता है। आपने पहले इसको वन बनाया, वो काम आपने कर लिया, ये वन बन चुका है। अब आपको इसको ज़ीरो बनाना है, इस चीज़ को आपको ज़ीरो बनाना है। आप बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, हम ELEMENTARY ROW OPERATION लगा रहे हैं। हम चाहते हैं कि ये चीज़ क्या बन जाए, ज़ीरो बन जाए। ये फ़िलहाल माइनस फोर है, ये फ़िलहाल माइनस फोर है, हम चाहते हैं कि ये ज़ीरो बन जाए। लेकिन एक रूल याद रखिएगा, आप जब ये वन बनाते हैं तो आप डिवाइड का सहारा लेते हैं, आप डिवाइड करके वन लाते हैं। लेकिन जब आप ज़ीरो लेंगे तो उसके ऊपर वाले वन का सहारा लेंगे। इसको ज़ीरो बनाना है तो आप इस ऊपर वाले वन का सहारा लेंगे। कैसे, सुनिए। ये माइनस फोर है <clears throat> और कहाँ बैठा है, रो टू में, तो हम लिखेंगे row two, row two approaches to, इधर मुझे ज़ीरो बनाना है, ये माइनस फोर है, ये क्या है, माइनस फोर है। माइनस फोर में मैं ऐसा क्या करूँ कि ज़ीरो बन जाए? माइनस फोर ज़ीरो तभी बन पाएगा जब इस पर हम करेंगे प्लस फोर। ये माइनस फोर ज़ीरो तभी बन पाएगा जब इसमें हम क्या करेंगे, प्लस फोर। सुनिए, ये माइनस फोर कहाँ बैठा है, रो टू में, तो आप लिखेंगे रो टू। इस रो टू का मतलब है माइनस फोर, माइनस फोर में प्लस करेंगे, रो टू, are to का मतलब रो टू, रो टू में कौन बैठा है, माइनस फोर, तो रो टू में हम प्लस करेंगे। माइनस फोर में क्या जोड़ें कि जीरो आए, प्लस फोर, तो प्लस फोर कहाँ से आएगा, जब इसको आप फोर से इंटू करेंगे वन को, जब आप इस वन को फोर से इंटू करेंगे तो ये फोर बन जाएगा, और इसमें प्लस करेंगे तो माइनस फोर प्लस फोर क्या हो जाएगा, ज़ीरो। मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि रो टू जो है, ये जो रो टू है यानी कि माइनस फोर, ये माइनस फोर कहाँ बैठा है, रो टू में, तो रो टू लिखा। इसमें प्लस इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये पहले से माइनस का है, और क्या प्लस करूँगा, इसका फोर टाइम्स, ये रो वन का फोर टाइम्स, तो लिखूँगा four times of row one, four times of row one. तो ऐसा जब <clears throat> जब करेंगे तो इस जगह पे हमारा क्या बन जाएगा, ज़ीरो। तो ये जो ऑपरेशन लगा रहे हैं, कहाँ लगा रहे हैं हम, रो टू में, तो इसमें रो वन पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये रो वन है ना, one minus one by three और वन बाई थ्री ज़ीरो, उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये हमारा बिल्कुल सेम चलेगा। ध्यान से देखिएगा, one minus one by three, one by three और ज़ीरो। और ये जो हमने किया था ऑपरेशन, उसको हम परफॉर्म करके देखते हैं रफ में। इसको हम परफॉर्म करके देखते हैं कैसे। रो टू मतलब इस जगह पे रो टू, तो रो टू है, रो टू में है माइनस फोर और टू, माइनस फोर और टू, उसमें प्लस करना है, आर टू माने माइनस फोर और टू प्लस करना है उसमें four times of R one, ये प्लस कर दिया फोर इंटू आर वन मतलब रो वन का फोर टाइम्स, ये रो वन है इसका फोर टाइम्स, वन का फोर टाइम्स कितना होगा, वन फोर ज़ा फोर, और माइनस वन अपॉन थ्री को अगर मैं फोर से इंटू करूँ, माइनस वन बाई थ्री को अगर मैं फोर से इंटू करूँ तो कितना आएगा, माइनस फोर बाई थ्री, और ये माइनस फोर प्लस फोर क्या बन जाएगा, ज़ीरो, और ये टू है, प्लस माइनस माइनस होता है, इसमें अगर आप एलसीएम लें तो थ्री आएगा, और वन में थ्री कब आता है थ्री बार, तो थ्री टू ज़ा कितना हो जाएगा सिक्स, थ्री में थ्री कब आता है वन बार, तो वन फोर ज़ा four, six minus four two by three. तो यहाँ पे मेरी वैल्यू कितनी आ रही है टू बाई थ्री, एक आया ज़ीरो और एक कितना आया टू बाई थ्री। <clears throat> तो यहाँ पर हम लिखेंगे ज़ीरो और टू बाई थ्री, ज़ीरो और two by three. Similarly, similarly यही वाला ऑपरेशन हम, ये सेम ऑपरेशन हम यहाँ पे भी अप्लाई करेंगे। आर टू, आर टू माने ज़ीरो और वन, और उसमें four times of R one, तो आर टू का मतलब है ज़ीरो और वन, ज़ीरो और वन, और उसमें प्लस करेंगे, उसमें प्लस करेंगे फोर टाइम्स ऑफ, उसमें प्लस करेंगे हम four times of R one, four into R one मतलब ये आर वन का four times, one by three का फोर टाइम्स फोर बाई थ्री, और ज़ीरो का फोर टाइम्स ज़ीरो, यानी फोर बाई थ्री और ज़ीरो प्लस कीजिए तो ये फोर बाई थ्री ही आ रहा है और ये वन आ रहा है, तो यहाँ लिखेंगे हम फोर बाई थ्री और वन, फोर बाई थ्री और वन। ध्यान से देखिएगा, तो बेटा ये वन बन चुका है, ये ज़ीरो बन चुका है। पहले इसको वन बनाया, फिर इसको ज़ीरो बनाया। इसको वन कैसे बनाया, डिवाइड करके। इसको ज़ीरो कैसे बनाया, ऊपर वाले वन के हेल्प से। अब हमें इस जगह पे वन लाना है, क्योंकि जो आइडेंटिटी मैट्रिक्स थी हमारी, जो हमारी आइडेंटिटी मैट्रिक्स थी उसमें पहले वन बनता है, फिर ज़ीरो बनता है, फिर यहाँ वाला वन बनता है और फिर ये ऊपर ज़ीरो बनेगा। ध्यान से देखिएगा, this is row one, this is row two. अब हमें इस चीज़ को वन बनाना है, इसको क्या बनाना है, वन बनाना है। तो वन बनाने का एक ही तरीका है, डिवाइड कर दीजिए। ये टू अपॉन थ्री है, तो इसको अगर टू अपॉन थ्री से हम डिवाइड करें तो कट के कितना आएगा, वन। या एक और तरीका है इसके उल्टे से, टू बाई थ्री का उल्टा क्या होता है, three by two, three by two से इंटू करते हैं तो भी कट के कितना आ जाएगा, वन। तो अब वन हमें इस जगह पे चाहिए, जगह कौन सी है, रो टू, तो हम लिखेंगे row two approaches to. Two by three का उल्टा क्या होता है, थ्री बाई टू। तो रो टू को हम थ्री बाई टू से इंटू करेंगे तो ये रो वन पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, that is one minus one by three, one by three और ज़ीरो। और सेकेंड रो को आप थ्री बाई टू से इंटू करें, zero into three by two zero, two upon three में थ्री बाई टू इंटू करेंगे तो कट के वन। ये फोर बाई थ्री है और फोर बाई थ्री में हम कितना इंटू कर रहे हैं, थ्री बाई टू, तो थ्री से थ्री कैंसिल, टू वन ज़ा टू टू ज़ा फोर, तो ये टू हो गया।
और वन में अगर आप थ्री बाई टू से इंटू करेंगे तो कितना आएगा? थ्री बाई टू। तो यहाँ पे वन बन गया, यहाँ पे ज़ीरो बन गया, यहाँ पे वन बन गया। अब लास्ट ऑपरेशन है, इस चीज़ को ज़ीरो बनाना है, इस चीज़ को क्या बनाना है? ज़ीरो। और ये क्या है? रो वन है। और मैंने आपसे क्या कहा था कि जब भी आपको ज़ीरो बनाना हो तो ज़ीरो बनाने के लिए आपको वन की हेल्प लेनी पड़ती। इस वाले वन की हेल्प नहीं ले सकते क्योंकि इस वन की हेल्प से यहाँ ज़ीरो बनाया था, लेकिन अब इस वाले वन की मदद लेके इसको हम ज़ीरो बनाएंगे। ये हमारा रो वन है तो हम लिखेंगे आर वन अप्रोचेस टू, क्योंकि ज़ीरो इस जगह पे बनेगा, वो जगह का नाम क्या है? रो वन, तो लिखेंगे रो वन अप्रोचेस टू। ये माइनस वन बाई थ्री है, ये माइनस वन बाई थ्री है, लेकिन कहाँ बैठा है? रो वन में, तो लिखेंगे रो वन। रो वन का इस मतलब है, इस आर वन का मतलब है कि आप यहाँ पे कुछ करने जा रहे हो, ऑपरेट करने जा रहे हो, और इस आर वन का मतलब है कि माइनस वन बाई थ्री में क्या करें कि ज़ीरो बन जाए, क्योंकि ये नेगेटिव है, माइनस वन बाई थ्री, और उसको ज़ीरो बनाना है तो उसमें प्लस करना पड़ेगा, क्योंकि ये माइनस का है तो उसमें क्या करना पड़ता है? प्लस, और जब कोई प्लस का होता है तो उसमें माइनस करना पड़ता है। ये माइनस वन बाई थ्री है आर वन, इसमें प्लस करेंगे वन बाई थ्री तब जाके ये ज़ीरो बनेगा, और वन बाई थ्री हमारे पास है नहीं, तो इस वन को अपन वन बाई थ्री बनाएंगे। इस वन को अपन किससे इंटू करेंगे? वन बाई थ्री से, और ये वन कहाँ बैठा है? Are to में, मतलब are to को आप इंटू करोगे वन बाई थ्री से। अब ये ऑपरेशन हमारा आर वन में लगेगा, लेकिन are to पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। रो टू को सेम लिख दीजिए, zero one two three by two. R one plus one upon three into R two, कैसे अप्लाई करें समझें। R one row one, row one है वन और minus one by three, R one plus R one plus row two का वन अपॉन थ्री टाइम्स, इस रो टू का वन अपॉन थ्री टाइम्स, मतलब ज़ीरो इंटू वन, ज़ीरो का वन बाई थ्री टाइम्स कितना होगा? ज़ीरो, और वन का वन बाई थ्री टाइम्स कितना होगा? वन बाई थ्री, तो one plus zero one, minus one by three plus one by three zero. अब यही ऑपरेशन यहाँ लगाएंगे, ध्यान से देखिए। आर वन, ये आर वन है, रो वन है, वन बाई थ्री और zero, R one plus one upon three times of R two, मतलब R two into one by three करें या are to को थ्री से डिवाइड करें, ये are to है, इसको थ्री से डिवाइड करें, टू, are to मतलब कितना है? टू, और two into one by three कितना होता है? टू बाई थ्री, ये है थ्री बाई टू। अगर इस थ्री बाई टू में मैं वन बाई थ्री इंटू कर दूंगा तो थ्री थ्री कट के क्या बचेगा? One by two. Zero plus one by two हमें क्या देगा? वन बाई टू, और one by three plus two by three जोड़ेंगे तो थ्री बाई थ्री आएगा, that is one, तो वन और वन बाई टू।
ध्यान से देखिएगा। तो पहले ये वन बना, फिर ये ज़ीरो बना, फिर ये वन बना, फिर ये ज़ीरो बन गया। अब इसके डायगोनल में वन आ चुका है, बाकी वैल्यू ज़ीरो आ गई हैं। तो ये बन गया आइडेंटिटी मैट्रिक्स। ये क्या बन गया? आइडेंटिटी मैट्रिक्स। तो उसको आप आई लिख सकते हैं, one two, one by two, three by two. और इस आई को अब आप लिख सकते हैं ए इंटू ए इनवर्स, क्योंकि ए इंटू ए इनवर्स भी क्या होता है? आई होता है। One two, one by two, three by two. और यहाँ पर ए से ए दोनों तरफ कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे बचेगा ए इनवर्स और ये उसकी वैल्यू। तो इस तरीके से हमने क्या निकाला? A inverse by elementary row operations.